ये जो है ये जो वीडियो है ये National Institute of Design Haryana का जो non-teaching का एप्लीकेशन फॉर्म भरना है वो कैसे भरना है उससे रिलेटेड है। यहाँ पे दे रखा है non-teaching का एप्लीकेशन फॉर्म। यहाँ पे जो आपको स्पेस प्रोवाइड है यहाँ पे अपनी फोटो पेस्ट कर देनी है, किसी गेस्टेड ऑफिसर से साइन हो। Name of the post applied for कौन से उसके लिए, जैसे यहाँ पे थी रजिस्ट्रार की एंड यहाँ पे जो दूसरी दे रखी थी हेड लाइब्रेरियन की, तो आपने यहाँ पे लिख देना है कि हाँ किसकी है। जैसे यहाँ पे रजिस्ट्रार की लिख देना है। मोड ऑफ रिक्वायरमेंट लिखना है कि कौन सा है, शॉर्ट टर्म या डेपुटेशन या फिर जो भी आपका है वो आपने लिख देना है। डायरेक्ट रिक्वायरमेंट है या फिर डेपुटेशन पे है तो आपने यहाँ पे लिख देना है कि हाँ शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट है। आपका नेम आ जाएगा, फुल नेम कैंडिडेट का, डेट ऑफ बर्थ क्या है उनकी, देन एज उनकी कितनी हुई है, कितने ईयर्स, कितने मंथ्स एंड कितने डेज, कौन सा सेक्स है, मेल फीमेल वो आ जाएगा यहाँ पे। मैरिटल स्टेटस क्या है, मैरिड है तो यहाँ पे मैरिड लिख देना है। रिलीजियस क्या है, हिंदी हिंदू है तो आपने यहाँ पे हिंदू लिख देना है। देन नेशनैलिटी क्या है आपकी, इंडियन है, आपने यहाँ पे इंडियन लिख देना है। कैटेगरी कौन सी है, एस सी एस टी या पी डब्ल्यू डी, आपने जो भी होगी वो भर देनी है। उसका रेलिवेंट सर्टिफिकेट भी अटैच करना है, इसका भी अटैच करना है। मदर नेम क्या है आपके, देन यहाँ पे मदर नेम लिख देना है, यहाँ फादर नेम लिख देना है। अगर आप मैरिड हैं तो यहाँ पे आपका स्पाउस नेम आ जाएगा। देन पोस्टल एड्रेस लिख देना, अगर कहीं पे आप टेम्परेरी रह रहे हैं, कहीं पे इन्हें कम्युनिकेट करना वो आ जाएगा यहाँ पे। एड्रेस, पिन कोड क्या है वहाँ का, telephone number, email ID and mobile number and Aadhaar number. यहाँ पे परमानेंट एड्रेस आ जाएगा, आपने विद पिन कोड के साथ लिख देना है। यहाँ पे आपकी अकेडमिक क्वालिफिकेशन आ जाएगी जो आपकी मैट्रिक से आपने शुरू करके लिखनी है कि हाँ मैट्रिक से कौन से बोर्ड से की है, कौन से सब्जेक्ट में की है, क्या ग्रेड था एंड कौन से ईयर में की है। यहाँ पे आगे आ जाएगी हायर की आ जाएगी, देन यहाँ पे डिग्री की आ जाएगी, अगर पोस्ट ग्रेजुएट किया तो उसकी आ जाएगी। और इन सब की जो सेल्फ अटेस्टेड सर्टिफिकेट जो है अटैच करने हैं। देन यहाँ पे आपकी एम्प्लॉयमेंट की आ जाएगी, कहीं पे आप वर्किंग थे पहले, उसके आपने जो है सर्टिफिकेट की सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी अटैच करनी होगी एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, वो भी सेंड करनी है। और आपकी जो लेटेस्ट मंथ की सैलरी स्लिप है वो भी अटैच करनी है। यहाँ पे लिखा है कि इन द प्रेजेंट एम्प्लॉयमेंट, अगर आप कहीं डेपुटेशन बेसिस पे है तो उसकी डिटेल्स भरनी है। अगर आपने कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन की है तो उसकी डिटेल्स है, कोई अकेडमिक क्वालिफिकेशन है या फिर कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग की है आपने कहीं पे, या work experience over vacancy circular या कहीं पे भी आपने है वो इसमें कर देनी है और इसका रेलिवेंट सर्टिफिकेट भी अटैच करना है। टू रेफरेंसेस लिख देने हैं, उनकी जो है आपने ईमेल आईडी एंड जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो लिखने हैं। डीडी आप करेगा, कौन से क्या नंबर था डीडी का, कौन सी डेट को बनाया, कौन से बैंक से बनाया, वो आ जाएगा। यहाँ पे डिक्लेरेशन दे रखे है कि जो भी मैंने इसमें डिटेल्स भरी हैं वो मेरे अकॉर्डिंग सही है। अगर कुछ भी ऐसा लगता है कि हाँ गलत है, देन मेरे डॉक्यूमेंट को जो है मतलब मेरी जो कैंडिडेचर है उसे कैंसिल किया जा सकता है। यहाँ आपने सिग्नेचर कर देने हैं, यहाँ कौन सी डेट को भरे हैं। यहाँ पे भी इन्होंने चेकलिस्ट दे रखी है कि हाँ मैंने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है उसे करेक्टली भरा नहीं भरा, अपनी जो latest passport size photo paste की है वो गेस्टेड ऑफिसर से अटेस्टेड करवाई है नहीं करवाई है, एंड जो एप्लीकेशन फॉर्म में स्पेस प्रोवाइड है वहाँ पे भरी है नहीं भरी है। देन जो इसमें अब मैंने अपना प्रूफ डीडी का है वो अटैच किया नहीं किया, अगर मैंने फीस कंसेशन लिखा है तो उसका जो है एक्स मतलब जो भी एक्सटेंशन है वो किया नहीं किया, अपनी जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है उनकी सेल्फ सर्टिफिकेट कॉपी जो अटैच की नहीं की, डिग्री की की है नहीं की है, देन अगर कहीं पे वर्किंग है तो एनओसी की है नहीं की, अपना जो डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ है उसका सर्टिफिकेट अटैच किया नहीं किया, अगर मैंने कोई कैटेगरी भरी है तो उससे रिलेटेड किया नहीं किया, अगर मैं कहीं पे वर्किंग हूँ असेंशियल क्वालिफिकेशन का देन वही है। एंड आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना है उसके ऊपर लिखा होना चाहिए एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट, आप कौन सी पोस्ट के लिए भर रहे हैं। देन यहाँ पे जो एड्रेस है उस पर भेज देना है। एक तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म ही रहेगा जो आपने यहाँ पे भेजना है कि हाँ ये आपका रहेगा, ये पूरा नॉन टीचिंग स्टाफ का सारी डिटेल्स उसमें भर के आपका डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ रहेगा और आपकी जो भी मतलब रेलिवेंट डॉक्यूमेंट होंगे वो आपने जो एक मई 2022 से पहले पहले जो आपने दिया हुआ पता है उस पर भेज देने हैं। यहाँ पे जैसे इन्होंने दिया हुआ है ये इसका एड्रेस है, आपने इस पर भेज देने हैं।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।